हेलो हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? गुड मॉर्निंग। आज की मॉर्निंग में लेके आई हूँ आपके लिए PavBhaji रेसिपी। बहुत ही यम्मी डिश है, घर पे बहुत ही आसानी से बनाई जा सकती है, घर के ही सामानों से, और काफ़ी टेस्टी भी लगती है, बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। थोड़ी सी गोभी ली है और चुकंदर लिया है एक, और दो आलू, गाजर और साथ में ही मटर हैं सफल वाले, ये मैंने फ्रीजर में रखे हुए थे। तो अब चलिए स्टार्ट करते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से छील के काट लेंगे और अच्छे से पानी से वॉश कर लेंगे। प्रेशर कुकर लेंगे, इसमें आलू डाले और चुकंदर ऐड कर दिया और थोड़ा सा मटर ऐड कर दिए हैं। गाजर को भी छोटे-छोटे टुकड़ों में काट दिया, गाजर ऐड कर देंगे। गोभी के फूल हैं, इसको भी मैंने ऐड कर दिया है। सभी चीज़ों को ऐड कर दिया है। इसमें थोड़ा सा एक चम्मच नमक डालेंगे, एक चम्मच हल्दी डालेंगे और एक गिलास पानी डाल के इसको प्रेशर कुकर में एक सीटी लगा देंगे ताकि ये अच्छे से पक जाए। तो प्रेशर कुकर में रख दिया है, तब तक हम आगे का मसाला अपना रेडी करते हैं। जब तक हमारी सीटी आती है तब तक हमने चार छोटे मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, पाँच प्याज लिए हैं मैंने और पाँच कली लहसुन के लिए और एक हरी मिर्ची ली है। तो जो टमाटर हैं इनके हम प्यूरी बना देंगे और बाकी चीज़ों को कट कर लेंगे। तो देखिए मैंने बारीक काट दिया है प्याज भी और मिर्ची के दो हिस्से कर दिए हैं और लहसुन भी मैंने बारीक काट दिया है। PavBhaji में ना लहसुन थोड़ा ज़्यादा ही डलता है क्वांटिटी में, उससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है PavBhaji का। इधर हमारा देखिए सब्जियां सारी पक चुकी हैं, अच्छे से सीटी आ चुकी हैं, तो मैंने निकाल दिया है। अब गैस पे एक पैन रखेंगे, उसमें ऑयल ऐड करेंगे और ऑयल गर्म होते ही मैंने वन टीस्पून जीरा और वन टीस्पून के आसपास हींग ऐड किया है और अब हम इसमें लहसुन ऐड कर देंगे और एक हरी मिर्च है, दो चीरे कर दिए मैंने उसके, ऐड कर दिया है। लहसुन ब्राउन होते ही हमने इसमें प्याज ऐड कर देंगे। प्याज भी मैंने बारीक काट के डाला है, आप चॉपर से चॉप भी कर सकते हैं। तो अब इसको हम अच्छे से ब्राउन होने देंगे, अच्छे से भून लेंगे प्याज को। देखिए हमारे प्याज में बहुत अच्छा कलर आ चुका है, एकदम ब्राउन कलर आ गया है। इस स्टेज पे हम इसमें टमाटर की प्यूरी ऐड करेंगे। तो देखिए मैंने टमाटर की प्यूरी ऐड कर दी है। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से मसाले के साथ पकने देंगे। तो देखिए हमारे टमाटर भी अच्छे से पक चुके हैं। अब थोड़ा सा इसमें नमक ऐड करेंगे, कश्मीरी लाल मिर्च, हल्दी पाउडर और गरम मसाला, धनिया पाउडर ऐड कर दिया है मैंने। और सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा देर पकने देंगे जब तक हमारे मसाले तेल ना छोड़ दें। तो हमारे मसाले देखिए पक चुके हैं। थोड़ा सा इसमें मैंने पानी ऐड किया है। मिक्सी के जार में मेरे टमाटर की प्यूरी लगी थी तो उसी में मैंने थोड़ा सा पानी ऐड करके इसमें ऐड किया है और मसाले में एक बॉईल आने देंगे।
अब इसमें मैंने जो हरी प्याज की पत्ती होती है, बारीक काट के वो ऐड कर दी है थोड़ा और एक चम्मच मैंने PavBhaji मसाला ऐड कर दिया है। इसको भी अच्छे से पका लेंगे। तो देखिए सारे मसाले मेरे अच्छे से पक चुके हैं। एकदम इतनी खुशबू आ रही है, इतना अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। इस तरीके से अगर आप बनाएँगे तो PavBhaji एकदम लगेगी हलवाई स्टाइल में। तो इस स्टेज पे अब हम इसमें सारी सब्ज़ियाँ ऐड कर देंगे। देखिए सारी सब्ज़ी मैंने डाल दी है, अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसको मैसर की सहायता से मैश कर लेंगे। जो PavBhaji होती है ना, एकदम मैश की हुई होती है, मैसी सी होती है एकदम। तो हम इसको मैसर की सहायता से, पोटैटो मैसर से और मैश कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हम मैश कर लेंगे, एकदम दरदरी सी मैंने मैश कर ली है। तो इस तरीके से जो होती है ना PavBhaji, एकदम मैसी सी ही अच्छी लगती है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, क्योंकि जो PavBhaji है मेरी थोड़ा गाढ़ी हो रही है, पतली पतली अच्छी लगती है। याद रखिएगा पानी इसमें गर्म ऐड कीजिएगा, ठंडा पानी मत ऐड कीजिएगा, बॉयल पानी ही ऐड करना है एकदम गरम गरम। अब हमारी PavBhaji जो है रेडी है, तो इसमें थोड़ा धनिया पत्ती भी ऐड कर देंगे। बारीक काट के मैंने धनिया रखी थी तो वो ऐड कर दिया। देखिए इसको भी थोड़ा सा पका लेंगे। तो काफ़ी अच्छा PavBhaji हमारा रेडी है। PavBhaji में ना हमको थोड़ा सा बटर ऐड करना है, तो मैंने बटर अब लास्ट में ऐड किया है। अगर आपके पास है तो कर दीजिए, नहीं है तो आप बटर की जगह घी भी ऐड कर सकते हैं। और अगर बटर है तो उससे और अच्छा टेस्ट आता है। तो एकदम हमारी PavBhaji रेडी हो गई है, बन के देखिए बिल्कुल तैयार हो गई है। अब हम पाव को सेकेंगे। तो मैंने गैस पे तवा चढ़ाया है, उसमें मैंने छोटा सा बटर ऐड कर दिया है और ये मैं पाव मार्केट से लेके आई थी। देखिए अब हम इसमें थोड़ा धनिया पत्ती डाल देंगे और पाव को अच्छे से सेक लेंगे, दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। दरअसल मैं खुद ही वीडियो शूट कर रही हूँ तो एक हाथ से थोड़ा प्रॉब्लम हो रही है मुझे बनाने में। तो अब देखिए पाव को मैंने अच्छे से दोनों तरफ से सेक लिया है। गर्मा गर्म PavBhaji हमारी एकदम रेडी है। आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा, कोई बता नहीं सकता कि आपने ये घर पे बनाई है। तो देखिए गाइस मेरी भाजी एकदम रेडी है, बिल्कुल मार्केट जैसी लग रही है। कितना अच्छा कलर आया हुआ है और इतना ही अच्छा टेस्ट भी है इसमें। कोई कह नहीं सकता कि घर पे बनाई है मैंने PavBhaji। आप भी ट्राई ज़रूर कीजिएगा ये रेसिपी को। फिर मिलते हैं नई ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।